डाक सेवा के बाद आइए अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं उपभोक्ता सहकारी भंडार क्या हैं और उनके बारे में जानकारी लेते हैं। अगर इसके आशय हम समझें तो ये कुछ इस प्रकार से है कि जैसे हमने कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ जानी थी, उसमें हमने क्या देखा था कि ये जो सोसाइटीज़ होती हैं वो जो इनके मेंबर्स होते हैं उनके द्वारा इनका निर्माण किया जाता है, साथ ही साथ इनका संचालन भी उन्हीं के द्वारा एवं प्रबंध भी उन्हीं के द्वारा किया जाता है। तो अगर हम कोऑपरेटिव सोसाइटी के कॉन्सेप्ट को अगर उपभोक्ता सहकारी भंडार से जोड़कर देखें तो ये भी सेम कॉन्सेप्ट पे काम करता है कि इस तरह के जो भंडार है उनका निर्माण जो है वो कुछ या आ, कुछ लोगों के द्वारा मिल करके किया जाता है या कुछ उपभोक्ताओं के द्वारा मिल करके किया जाता है। यहाँ वे लोग पूंजी का निवेश करते हैं और ये वो लोग क्या करते हैं कि यहाँ वस्तुओं को सीधे उत्पादकों से खरीद करके क्या किया जाता है, भंडार गृह में एकत्रित किया जाता है अधिक मात्रा में। और क्या किया जाता है, यहाँ पे जो है मध्यस्थों को हटाने के लिए इनका मेन या मुख्य उद्देश्य यही होता है कि जो मध्यस्थ का जो रोल है उसको हटा दिया जाए और उनसे जो हमें लाभ होना चाहिए उनको हटाने से उन लाभों को प्राप्त किया जा सके। तो इस स्थिति में क्या होता है कि ये जो लोग हैं वो इस तरह के उपभोक्ता सहकारी भंडार का निर्माण करते हैं और साथ ही साथ ये ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में मैन्युफैक्चरिंग यूनिट से यानी उत्पादकों से क्या करते हैं, वस्तुओं को क्रय कर लेते हैं और दूसरी चीज़ कम कीमतों पर या जो कीमतें वाजिब हैं उन कीमतों पर सदस्यों को ये विक्रय करते हैं। तो जिससे क्या होता है कि उपभोक्ताओं का ये एक प्रकार का संघ बनाते हैं और इनका स्वामित्व, प्रबंध और नियंत्रण इन्हीं उपभोक्ताओं के द्वारा होता है। आइए अब हम एक परिभाषा के द्वारा इसको समझने की कोशिश करते हैं कि ये परिभाषा क्या है। सर जेम्स स्टीफन के अनुसार यह व्यक्तियों का एक संगठन है जिसका उद्देश्य माल के क्रय करने में, बचत करने में तथा विक्रय के लाभ को वापस रखने से है। तो हमने इसके कॉन्सेप्ट को जाना, इसकी परिभाषा को जाना। आइए कुछ विशेषताओं के माध्यम से इसे और अच्छी तरीके से जानने और समझने की कोशिश करते हैं। जैसे कि अभी तक हमने ये जाना कि ये जो हैं कुछ उपभोक्ताओं के द्वारा मिलकर बनाई जाती है। साथ ही साथ अगर हम इसको अच्छी भाषा में बोले तो इनकी विशेषता इस प्रकार हो सकती है, पहली कि जो इसमें निर्माण, प्रबंध और संचालन जो है ये किसके उपभोक्ताओं के हाथ में होता है। दूसरी चीज़, यहाँ आपकी सदस्यता, उपभोक्ता की सदस्यता ऐच्छिक होती है। तीसरी चीज़, सदस्यता के लिए कम से कम जो है उस उपभोक्ता सहकारी भंडार का एक अंश खरीदना आवश्यक होता है, ठीक है।
चौथी चीज़ होती है कि इसमें जो नगद लेन देन का अधिकार होता है, मतलब यहाँ पे किसी भी प्रकार की साख सुविधा उपलब्ध नहीं होती है। उसके बाद सदस्यों को दायित्वों को सीमित कर दिया जाता है और प्रबंध संचालन का आधार जनतांत्रिक होता है। साथ ही साथ लाभ का सदस्यों में वितरण किया जाता है, किस आधार पर? अंशों के आधार पर, मतलब जिस उपभोक्ता ने जितना अंश खरीदा है उस उपभोक्ता सहकारी भंडार का उस आधार पर उसे लाभ का वितरण किया जाएगा या उसे लाभ प्राप्त होगा, हम यह भी कह सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ जो वस्तुएँ प्राप्त होती हैं वो शुद्ध होती हैं तथा सस्ते कीमतों पर उपभोक्ताओं को प्राप्त होती हैं और यहाँ जो इनका कार्य क्षेत्र होता है वो स्थानीय होता है और यहाँ पर जो होता है विक्रय नगद होता है। तो अगर इन विशेषताओं को ध्यान में रखते हुए अगर इसके कॉन्सेप्ट को हम निष्कर्ष निकाल कर समझें तो हम कह सकते हैं कि उपभोक्ता सहकारी भंडार इस प्रकार कार्य करती हैं कि इनका निर्माण जो होता है उपभोक्ताओं के द्वारा किया जाता है और इनका मुख्य उद्देश्य होता है कि मध्यस्थों को मिलने वाले लाभों को स्वयं अर्जित करना। दूसरी चीज़ इनके, इन, ये क्या करते हैं, ये जो है मैन्युफैक्चरिंग यूनिट से या निर्माणकर्ताओं से या उत्पादकों से ज़्यादा से ज़्यादा माल को क्रय कर लेते हैं जिनकी आम जीवन में आवश्यकता होती है, राइट। और दूसरी चीज़, यह अपने सदस्यों को या जो उस उपभोक्ता भंडार के सदस्य हैं उनको यह वस्तुएँ उचित कीमतों पर या कम कीमतों पर प्रदान करते हैं या उनको विक्रय करते हैं। तो हम यह भी कह सकते हैं कि यहाँ पे जो उपभोक्ता सहकारी भंडार हैं ये स्वयं जो हैं उपभोक्ता सहकारी भंडार के स्वामी भी होते हैं क्योंकि वो उनके निर्माण कार्य में मदद करते हैं। दूसरा, वहाँ का प्रबंध और नियंत्रण भी ये स्वयं करते हैं। अब उपभोक्ता सहकारी भंडार का के सदस्य बनने के लिए कम से कम उपभोक्ता सहकारी भंडार का एक अंश प्राप्त करना ज़रूरी है, जैसे कि हमने विशेषता में देखा। और दूसरी अगली चीज़ ये भी है कि यहाँ जितने भी विक्रय होते हैं वो नकद में होते हैं, साख सुविधा यहाँ उपलब्ध नहीं कराई जाती। और साथ ही साथ यहाँ जो प्राप्त लाभांश होता है उसका वितरण जो होता है खरीदे गए अंशों पर निर्भर करता है। मतलब उस उपभोक्ता सहकारी भंडार के जितने भी अंश जिस उपभोक्ता ने खरीदे हैं उसे उसके हिसाब से ही लाभांश वितरित किया जाएगा या उसे प्राप्त होगा। तो इस तरीके से उपभोक्ता सहकारी भंडार के कॉन्सेप्ट को हमने समझा है। आइए अब देखते हैं उपभोक्ता सहकारी भंडार के लाभ। जैसे कि अभी तक आपने कॉन्सेप्ट देखा और जाना, तो ये एक चीज़ एकदम क्लियर है कि यहाँ जो वस्तुएँ मिलती हैं कंपैरेटिवली सस्ती मिलेंगी। क्यों? क्योंकि यहाँ जो मध्यस्थ आकर के जो अपना एक परसेंटेज ऐड करते हैं वस्तुओं की कीमतों में, वो अपने आप ऐड नहीं होता। तो यहाँ पर उपभोक्ता सहकारी भंडार में वस्तुएँ सस्ती मिलती हैं और क्वालिटी प्रोडक्ट भी मिलती है, मतलब उनके गुण भी अच्छे होते हैं। साथ ही साथ ये जो उपभोक्ता सहकारी भंडार है, वहाँ पर जैसे कि हमने इसकी कॉन्सेप्ट को जाना, किसका नियंत्रण होता है, उनके स्वयं के सदस्यों का नियंत्रण होता है और सदस्यों का जो लाभांश होता है, ये जो लाभांश है जिस तरीके के अंश उन्होंने उस उपभोक्ता सहकारी भंडार के खरीदे हैं, ये जो लाभांश होता है उनमें उस तरीके से वितरित किया जाता है। और यहाँ पर जो है संगठन की भावना भी होती है, क्योंकि यहाँ ये लोग मिलजुल कर कार्य करते हैं, एक दूसरे की सहायता करते हैं और यहाँ इनका मुख्य उद्देश्य यही होता है कि मध्यस्थों को अलग किया जाए, साथ ही साथ सही कीमतों पर अच्छी वस्तुओं को विक्रय किया जाए और अपने से जुड़े सभी उपभोक्ताओं की आवश्यकताओं को पूरा करते हुए उन्हें संतुष्ट किया जाए। इसके बाद यहाँ पे एक इसकी, इसका लाभ अलग है, एक और है कि यहाँ नकद बिक्री होती है, जैसे कि मैंने आपको विशेषता में बताया। यहाँ पे जो है सबसे बड़ी बात विज्ञापन व्यय नहीं होता, मतलब कि एडवर्टाइजिंग पे कोई खर्च नहीं होता, क्योंकि यहाँ पे जो संगठन के लोग हैं, उपभोक्ता हैं, वो ही उनके से जुड़े हुए कस्टमर्स होते हैं, तो उन्हें अलग से आकर्षित करने के लिए विज्ञापनों की कोई आवश्यकता नहीं पड़ती। और अगर हम इससे जुड़े अन्य लाभों को देखें तो ये जो है मितव्ययिता को प्रोत्साहन देते हैं, किस तरीके से कि यहाँ कम कीमतों पर अच्छी वस्तुएँ मिल रही हैं। दूसरी चीज़, यहाँ पर जब अच्छी चीज़ें मिल रही हैं, लोग कम कीमतों पर मिल रही हैं, तो अपने आप लोगों के रहन सहन में सुधार आता है और लोग अपनी इच्छा अनुसार क्रय कर सकते हैं, कोई भी उन पर प्रेशर नहीं होता है। साथ ही साथ संचालन में व्यय में भी मितव्ययता आती है। तो इस तरीके से हमने देखा कि उपभोक्ता सहकारी भंडार के लाभ क्या हैं। अब हम देखते हैं कि जैसे कि हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, लाभ के साथ साथ कुछ दोष भी हो सकते हैं, तो वो दोष क्या हैं? जैसे कि आप जानते हैं कि यहाँ जो है अब उपभोक्ता ही जो उनके सदस्य होते हैं वही संचालन करते हैं, लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि वो उपभोक्ता जो है उनमें संचालन की योग्यता में कमी हो, तो यह एक इसका पहला दोष हो सकता है। इसके अलावा सदस्यों में उदासीनता पाई जाती है, क्यों? क्योंकि वो अपने समय को दे रहे हैं, साथ ही साथ कुछ अपने साथ की अंश पूंजी भी लगा रहे हैं, लेकिन शायद कभी-कभी ऐसा होता है कि जब वो अपना समय दे रहे हैं, वहाँ पर काम कर रहे हैं, तो वहाँ पे जो उनको प्रॉफिट मिलना चाहिए या उसके एवज में काम के बदले में जो उनको सैलरी मिलनी चाहिए वो ना मिले, तो यहाँ पर क्या होता है, उनको जो लाभ मिलना चाहिए, जो पैसे मिलने चाहिए वो ना मिलने के कारण यहाँ उनमें उदासीनता आ जाती है। यहाँ सीमित ग्राहक होते हैं जिसके कारण लाभ थोड़े कम हो जाते हैं कंपैरेटिवली जो हम आगे चर्चा कर रहे हैं और इसके पहले चर्चा कर चुके हैं जिन बिंदुओं पर, उसके अलावा साथ ही साथ अगर वस्तुओं की कमी हो जाती है तो यहाँ पर मंदी से निष्क्रियता आ जाती है और यहाँ पर विशिष्टीकरण का अभाव होता है, क्योंकि यहाँ पर जो जनरल चीज़ें हैं उन्हों, उन्हीं चीज़ों को ही खरीद कर विक्रय किया जाता है। जैसे कि खाद्य पदार्थ, उनमें भी विशिष्ट चीज़ें विशिष्ट चीज़ें हैं, इसमें डिपार्टमेंट्स नहीं होते, विभाग नहीं होते। जैसे कि हम मॉल्स में देखते हैं कि कपड़े भी मिल रहे हैं और खाद्य पदार्थ मिल रहे हैं, ऐसा नहीं है। जो चीज़ें ज़रूरी हैं केवल उसी तरह की वस्तुओं का ये जो है उपभोक्ता सहकारी भंडार व्यापार करते हैं या व्यवहार करते हैं, उन्हीं चीज़ों में हम कह सकते हैं। और सबसे बड़ी बात, यहाँ पर जो पूंजी होती है वो सीमित पूंजी होती है, जिस वजह से यहाँ पर कई समस्याएँ भी सामने आती हैं। तो अब हमने क्या उपभोक्ता सहकारी भंडार के लाभ के साथ साथ दोषों को भी जान लिया। आइए अब हम यह जानते हैं कि जो भारत में उपभोक्ता सहकारी भंडार हैं उनमें शिथिलता के कारण क्या हैं, और दूसरी चीज़, इनको दूर करने के लिए हम कौन से सुझावों को अपना सकते हैं। भारत में उपभोक्ता सहकारी भंडार में शिथिलता के कुछ कारण इस प्रकार हैं। सबसे पहली बात, लोगों में इसके आधारभूत सिद्धांतों को नहीं अपनाया है। दूसरी बात, स्थानीय फुटकर व्यापारियों के साथ प्रतियोगिता होती है। तीसरी बात, समुचित का अभाव होता है। फिर अवैतनिक कर्मचारी की रुचि होती है, उपभोक्ताओं की आवश्यकताओं के समुचित अध्ययन का अभाव होता है। फिर दोषपूर्ण हिसाब रखने की प्रणाली होती है। साथ ही साथ व्यवस्थापकों की बेईमानी एवं कपटपूर्ण व्यवहार होता है। निजी हित का अभाव होता है, अन्य सहकारी संगठनों के सहयोग का अभाव होता है। राज्य सरकारों द्वारा आरंभ में दोषपूर्ण नीति और अच्छे नेतृत्व का अभाव होता है। उपभोक्ता भंडारों का जो सीमित व्यापार होता है, इन समितियों की जाँच के लिए निरीक्षण और अंकेक्षण की उचित व्यवस्था नहीं होती और साथ ही साथ उपभोक्ता भंडारों वित्तीय स्रोतों का सीमित होना है और इनके सदस्यों में पारस्परिक सहयोग का अभाव होना है। ये जो कुछ कारण हैं वो भारत में उपभोक्ता सहकारी भंडार के शिथिलता के कारण माने जा सकते हैं। आइए अब हम देखते हैं कि उपभोक्ता सहकारी भंडार के विकास के लिए सुझाव क्या-क्या हो सकते हैं। Suggestions for the development of consumer cooperative stores. पहला सजेशन है, उपभोक्ता सहकारी भंडारों को विविध प्रकार की वस्तुओं का पर्याप्त स्टॉक रखना चाहिए। दूसरा, इन्हें अपने व्यापार क्षेत्र का विस्तार करना चाहिए। तीसरा, माल की अच्छी किस्मों पर विशेष ध्यान देना चाहिए। चौथा, प्रबंध समिति में महिला सदस्यों को लिया जाना चाहिए। पांचवा, उचित मूल्य पर उचित स्रोतों से माल खरीदना चाहिए।
छठवां, सही समय पर माल खरीदना चाहिए। सातवां, क्रय अधिकारी के उत्तरदायित्वों का स्पष्ट निर्धारण होना चाहिए। आठवां, बाजार भाव से मूल्य अधिक नहीं होनी चाहिए। नौवां, वस्तुओं का मूल्य इस प्रकार रखा जाना चाहिए कि भंडार को उचित लाभ हो। दसवां, भंडार की दुकान आबादी के बीच बाजार में होनी चाहिए। ग्यारहवां, वस्तुओं को काउंटर पर सजा कर रखना चाहिए ताकि लोग आकर्षित हों। बारहवां, सही तौल, उचित मूल्य तथा उत्तम किस्म के सिद्धांत का पालन करना चाहिए। तेरहवां, आवश्यक प्रचार किया जाना चाहिए। चौदहवां, स्टॉक रजिस्टर ठीक ढंग से रखा जाना चाहिए। पंद्रहवां, समय समय पर स्टॉक की भौतिक गणना होनी चाहिए। तो बच्चों, ये जो थी वो जनरल हमारे आ, किसी भी मार्केटिंग स्ट्रैटेजी या प्रोडक्ट की सेल के लिए जो विकास की आवश्यकता है उनके लिए भी सुझाव हो सकते हैं। हालाँकि इन सुझावों को उपभोक्ता सहकारी भंडार के विकास के लिए सुझाव माना गया है। आप इनको अपने प्रश्नों के उत्तर में लिख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। सुपर बाजार क्या होता है आप जानते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, आप एक सुपर बाजार को देख रहे हैं। ये अलग-अलग विभागों में विभक्त होता है, जैसे कि नाम से स्पष्ट है, ये दो अक्षरों से मिलकर बना है, सुपर और बाजार। मतलब इस तरह के बाजार में हर प्रकार की चीज़ें मिलती हैं। जैसे कि आप जानते हैं, आप कई प्रकार के सुपर बाजार गए भी होंगे तो वहाँ पे आप देखते होंगे कि खाद्य पदार्थों के लिए अलग डिवीज़न है या विभाग बना हुआ है। उसके बाद बच्चों के लिए अलग विभाग बना है जहाँ पर उनके पढ़ाई लिखाई से रिलेटेड सामग्री रखी है, जैसे कि पेन, पेंसिल, कॉपियाँ, फाइल, इरेजर, है ना, फेविकॉल, गम स्टिक जो भी है वो सब रखा हुआ है। तो इससे फिर आप देख सकते हैं कि खिलौनों से रिलेटेड अलग है, कपड़ों से, कपड़ों की अलग रेंज है वहाँ, मतलब वृद्ध से लेकर के शिशु तक के कपड़ों कपड़ों के लिए अलग-अलग विभाग बने हुए हैं। साथ ही साथ टॉयलेटरीज़ के लिए अलग विभाग बना हुआ है। टॉयलेटरीज़ मतलब कि जैसे स्नान घर हुआ और उससे रिलेटेड बाल्टी, मग्गा, साबुन, ये सारी चीज़ें। और इसके अलावा भी आप अगर देखें स्नैक्स डिपार्टमेंट अलग होता है। सो ये जो सुपर बाज़ार होते हैं ये कई छोटे-छोटे भागों में या विभागों में विभक्त होते हैं और साथ ही साथ यह इनका कार्य या इनका मुख्य उद्देश्य यही होता है कि ये एक ही स्थान पर उपभोक्ताओं को जितनी ज़्यादा मात्रा में वस्तुएँ उपलब्ध करा सके वो वस्तुओं को उपलब्ध कराते हैं और साथ ही साथ ये सस्ते दामों पर कोशिश करते हैं कि कम कीमतों पर उन वस्तुओं को वो विक्रय करें। तो ये था सुपर बाज़ार का कॉन्सेप्ट। आइए एक डेफिनेशन देखते हैं जो कि प्रोफेसर कंडिफ एवं स्टील ने दी हुई है। उनके अनुसार बाज़ार एक वृहत फुटकर भंडार है जो विभिन्न प्रकार के उपभोक्ता का विशेष रूप से खाद्य तथा गृह आवश्यकताओं की छोटी वस्तुओं का विक्रय होता है।
अब हमने जब सुपर बाज़ार को जान लिया है तो आइए अब हम उनकी कुछ विशेषताओं को जानते हैं। सुपर बाज़ार की विशेषताएँ। सुपर बाज़ार बड़े पैमाने की फुटकर व्यापारिक संस्था होती है। इसका संगठन विभागीय भंडार के सिद्धांत पर किया जाता है। यह विभागीय भंडार की भांति विभिन्न वस्तुओं के क्रय विक्रय का कार्य करती हैं। इसमें मुख्य खाद्य पदार्थों तथा अन्य आवश्यक वस्तुओं का विक्रय होता है। इसमें विक्रेता नहीं होता। स्वयं सेवा के सिद्धांत के आधार पर ग्राहक अपनी वस्तुएँ चुनकर एकत्रित करता है। वस्तुओं का विक्रय केवल नकद के रूप में होता है। इसका उद्देश्य सस्ती कीमतों पर वस्तुओं को बेचना होता है। यह प्रायः बड़े-बड़े शहरों में स्थित होते हैं। इसमें प्रायः वस्तुओं के अनुसार विभाग बना दिए जाते हैं। सुपर बाजार में पर्याप्त स्थान की स्थापना की जाती है। इस बाजार में क्रय से जो बचत होती है, उसका जो लाभ होता है वो ग्राहक को प्राप्त होता है। तो इस तरीके से हमने जो है सुपर बाजार की विशेषताओं को जाना। विशेषताओं को जानने के बाद अब इनसे होने वाले लाभों को देखते हैं। सिंपल सी चीज़ है, जब भी आप सुपरमार्केट में जाते हैं, आप परचेज करते हैं, खरीदी करते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे क्या करते हैं, आप अधिक मात्रा में खरीदी, आप बहुत सारी मात्रा में खरीदी करते हैं। कैसे? हम कई बार ऐसा होता है कि हम केवल खाद्य पदार्थ लेने गए हैं, मान लीजिए हमें दाल लेनी है, गेहूँ लेने हैं, चावल लेने हैं, हम इन सारी चीज़ों को लेने गए हैं, लेकिन वहाँ पर क्या होता है कि ऐसे कई ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं और कम मात्रा में अवेलेबल होते हैं, जिस वजह से हम क्या करते हैं, उनके अलावा भी कई चीज़ों को ख़रीद लेते हैं। तो यहाँ पर जो है इनके जो लाभ होते हैं कि यहाँ अधिक विक्रय होता है, क्योंकि एक तो हम दूसरी चीज़ें भी ले लेते हैं, साथ ही साथ अगर हमें सस्ते दामों पर वो चीज़ें मिल रही हैं तो हम वो ज़्यादा मात्रा में भी उन वस्तुओं को ले लेते हैं। फिर अगर हम दूसरे लाभ की बात करें तो यहाँ चयन की सुविधा होती है, हम कंपेयर कर सकते हैं कि ये ब्रांड का प्रोडक्ट इतने में इतनी क्वांटिटी मिल रहा है, दूसरे ब्रांड का प्रोडक्ट सेम क्वांटिटी या ज़्यादा क्वांटिटी में कम कीमत पर मिल रहा है और उनकी क्वालिटी अगर हम पहले से जानते हैं तो हम उसके बीच कंपैरिजन कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर हम कपड़ों के विभाग में जाएं तो हम वहाँ पर ट्रायल रूम में जा कर के या अपने ऊपर भी ट्राई करके मिरर में देख सकते हैं कि हम पर कौन से कपड़े अच्छे लग रहे हैं। तो इस तरीके से हमें चयन की सुविधा भी होती है। हम उसे पैसों के तहत मतलब कम है या ज़्यादा है, सही कीमत है कि नहीं, इस बेसिस पे भी चयन कर सकते हैं और इस बेसिस पे भी चयन कर सकते हैं कि वो हम पे अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है, या उसकी क्वालिटी अच्छी है कि नहीं उसकी दी हुई कीमत के अनुसार। तो अलग-अलग बेसिस पे हम यहाँ पर चयन की सुविधा हमें उपलब्ध होती है। इसके बाद आती है एक ही स्थान पर वस्तुओं का उपलब्ध होना। बिल्कुल सही बात है कि आप सुपर मार्केट में मैंने जैसे पहले बताया कि एक ही स्थान पर कई तरह की वस्तुओं का उपलब्ध होते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि कई बार हम देखते हैं कि बिस्किट्स की रेंज अलग है, चॉकलेट्स की रेंज अलग है। अभी अगर आप देखें जब फेस्टिवल के सीज़न आते हैं, स्पेशली दुर्गा पूजा में, दिवाली में, तो उस समय उस तरह से रिलेटेड चीज़ों को अलग तरीके से सजाया जाता है। मतलब उनको सब सर्वप्रथम प्राथमिकता दी जाती है कि लोगों, लोग अक्सर इन फेस्टिवल सीज़न में क्या करते हैं कि एक दूसरे को गिफ्ट्स देते हैं, तो गिफ्ट से रिलेटेड और कपड़ों से रिलेटेड और दूसरी चीज़ें हैं, खाने पीने की चीज़ों से रिलेटेड, चॉकलेट्स, ये बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि इस तरह की दुकानों में अवेलेबल होती हैं। और ये लोग एक ही स्थान पर कई तरह के विभागों का निर्माण करके बहुत सारी चीज़ों का विक्रय एक ही जगह पर करते हैं। फिर बात आती है समस्याओं से मुक्ति। अगर आपको कोई वस्तु की क्वालिटी में समस्या आ रही है या और भी कई प्रकार की समस्याएँ हैं रेट से रिलेटेड, तो वहाँ के वहीं आपको समस्याओं से मुक्ति मिल सकती है। साथ ही साथ यहाँ रुपए डूबने का भय नहीं होता, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, आप जैसे ही वस्तु को खरीदते हैं, आप अगर अच्छी तरीके से वहाँ से ख़रीद के ला रहे हैं तो आप वहाँ से सेटिस्फाइड आते हैं कि नहीं, हमने जो भी वस्तु खरीदी है देख के खरीदी है, जिस वजह से यहाँ आपको वस्तुओं के पीछे आपके रुपए डूबने का भय नहीं है। दूसरी चीज़, यहाँ पर जो सुपर बाज़ार के जिन्होंने स्थापित किए हैं उनको भी जो है वस्तुओं के पीछे जो पैसे लगे हुए हैं उसको डूबने का भय नहीं है, क्योंकि यहाँ वाइड रेंज में, मतलब बहुत बड़ी मात्रा में प्रोडक्ट्स अवेलेबल रहते हैं और यहाँ जो कस्टमर्स रहते हैं वो खिंचे चले आते हैं कम कीमतों में अच्छी क्वालिटी मिलने के कारण। तो यहाँ पर हम उपभोक्ता के नज़रिए से भी कह सकते हैं और साथ ही साथ जो उस सुपरमार्केट के मालिक हैं, ओनर है, उनके नज़रिए से भी कह सकते हैं कि यहाँ रुपए डूबने का भय नहीं होता। और सबसे बड़ी बात, यहाँ पे बड़े पैमाने में व्यवसाय के लाभ प्राप्त होते हैं, क्योंकि बहुत सारे ब्रांड्स के साथ साथ बहुत सारे छोटे बड़े ब्रांड दोनों मिलकर के इस तरह के सुपरमार्केट में आते हैं और साथ ही साथ यहाँ अपने अपने लेवल पे ये अपना बिजनेस करते हैं। तो ये जो सुपरमार्केट होता है एक बड़े पैमाने पे व्यवसाय करता है, क्योंकि कोई एक प्रोडक्ट या एक उत्पाद में व्यवसाय नहीं करता, ये उत्पादों की कई रेंज पर और कई डिफरेंट हम कह सकते हैं सेक्शंस में या विभाग में व्यवसाय करता है। तो इस तरीके से हमने इसके लाभ को जाना। आइए अब हम देखते हैं कि सुपर बाजार के दोष क्या हैं। आइए अब हम देखते हैं सुपर बाजार के दोष क्या हैं। बच्चों, सिंपल सी बात है, सिंपल सा कॉन्सेप्ट यही है, जब सुपर बाजार इतनी बड़ी मात्रा में व्यवसाय कर रहा है तो इसको चलाने के लिए या इसकी स्थापना में अत्यधिक पूंजी की आवश्यकता होगी, तो यही इसका सबसे बड़ा ड्रॉबैक है या दोष हो सकता है। दूसरी चीज़, अगर उपयुक्त स्थान नहीं मिला तो ये इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट अगर फेल हो गया तो कितना बड़ा लॉस होगा, तो ये इसकी दूसरा दोष हो सकता है कि उपयुक्त स्थान न मिलने में कठिनाई होने पर जो उनको होने वाले लॉस को किस प्रकार वहन किया जाएगा। फिर बात आती है कि अगर वस्तुओं का विक्रय नहीं हो पाया शीघ्रता से तो वो ख़राब हो जाएँगी। उस स्थिति में इस कैसा किस तरीके के डिसीजंस लिए जाएँ, ये एक प्रॉब्लम और सामने आती है। फिर बात आती है कि यहाँ पर कभी-कभार ऐसा भी हो सकता है कि अगर अच्छे मैनेजर्स या अच्छे एम्प्लॉयज़ काम नहीं करे जो कि प्रबंधन और संचालन और नियंत्रण में जो एक हम कह सकते हैं कौशल नहीं है या कुशल नहीं है, अच्छी भाषा में कह सकते हैं, उनमें इस प्रकार की कुशलता नहीं है, तो इस स्थिति में हम कह सकते हैं कि यहाँ पर जो है परामर्श का अभाव भी हो जाएगा, अच्छे नियंत्रण का भी अभाव हो जाएगा, अच्छे संचालन का भी अभाव हो जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर हमने अभी तक बात करी है कि सुपरमार्केट में जो भी खरीदी होती है वो नकद में होती है, तो अगर यहाँ पर नकद में विक्रय हो रहा है तो साख की सुविधा उपलब्ध नहीं होगी, मतलब साख का अभाव हो जाएगा। और ये जो प्रणाली होती है ये अनुपयुक्त होती है पहले किन चीज़ों के लिए, तकनीकी तथा भारी वस्तु के लिए अनुपयुक्त है। और सबसे इम्पोर्टेंट दोष हम यह भी कह सकते हैं कि इस तरह के जो मार्केट होते हैं वो हम मिडिल क्लास और हायर क्लास इन लोगों के लिए तो ठीक है, लेकिन इस तरह के सुपर बाजार्स में जो है लोअर लेवल के या गरीब वर्ग के लोग इस तरह के सुपर बाज़ार का लाभ नहीं उठा पाते हैं। तो ये कुछ इम्पोर्टेंट या मेजर डिफेक्ट्स बोल सकते हैं या लिमिटेशंस बोल सकते हैं या दोष बोल सकते हैं जो हमने सुपर बाज़ार के जाने। अब हम देखते हैं कि सुपर बाज़ार के घाटे में चले जाने के क्या-क्या कारण हो सकते हैं। सबसे बड़ी बात, अगर यहाँ जो कुशल प्रबंधन की हम बात कर रहे थे और देख रेख की हम बात करते, प्रबंधन संचालन अच्छा नहीं, अगर उसका अभाव होगा तो पहला वही कारण है कि यहाँ पर जो सुपर बाज़ार है वो उसका कॉन्सेप्ट फेल हो रहा है। दूसरी चीज़ हो सकती है कि ज़रूरत से ज़्यादा व्यय होता है लेकिन उतना प्रॉफिट गेन नहीं हो पा रहा है, तो ये इसका एक दूसरा कारण हो सकता है। तीसरी चीज़, अनुचित क्रय तथा मूल्य नीति, मतलब कि हम बहुत सारा स्टॉक मतलब सुपर बाज़ार वाले खरीद कर ला रहे हैं लेकिन उसको स्टॉक भी मेंटेन कर रहे हैं, लेकिन जो स्टॉक क्लियरेंस वाली बात हो रही है वो विक्रय नहीं कर पा रहे हैं, वो मूल्यों का सही प्रकार से निर्धारण नहीं कर पा रहे हैं कि कितना लाभ उनका अर्जित किया जाना चाहिए अपने पास जो स्टॉक उन्होंने रखा है या मेंटेन किया है। साथ ही साथ हिसाब किताब रखने में समस्या, अगर हिसाब किताब सही सही नहीं होगा तो प्रॉफिट हुआ कि नहीं और हुआ तो कितना हुआ कि लॉस हो गया, ये सारी चीज़ों से अनभिज्ञ रह जाएँगे।
कौन? सुपर बाजार के मालिक, है ना? और कर्मचारियों का भ्रष्ट होना, साथ ही साथ आवश्यकता की वस्तुओं को स्टॉक में उपलब्ध नहीं होना। कई बार आप देखते हैं कि अगर आप सुपर बाज़ार जाते हैं और अगर आपको दो या तीन बार में आपको जिन वस्तुओं की आवश्यकता है उस तरह की प्रोडक्ट्स आपको नहीं मिली या वो क्वालिटी नहीं मिली या वो रेंज नहीं मिली, तो आप अवॉइड करने लगते हैं वहाँ जाना। तो ये भी एक प्रकार का दोष है या कारण हो सकता है कि सुपर बाज़ार जो है वो प्रचलन से हट हट रहे हैं। और व्यापार संचालित संबंधी अनुभवहीनता की व्यापार को किस तरीके से अच्छे से चला जाए, इस तरह की अनुभव अनुभवहीनता की वजह से भी क्या होता है कि सुपर बाज़ार के घटने के ये या न चलने के ये कुछ कारण माने जा सकते हैं। अब हम देखते हैं सुपर बाज़ार तथा विभागीय भंडार में अंतर।
सुपर बाजार तथा विभागीय भंडार में अंतर। अंतर का पहला आधार स्थापना लें तो सुपर बाजार की स्थापना प्राय मिश्रित स्वामित्व के आधार पर की जाती है और विभागीय भंडार की स्थापना निजी क्षेत्रों में की जाती है। अंतर का दूसरा आधार उद्देश्य लें तो सुपर बाजार का प्रमुख उद्देश्य जनसेवा करना होता है और विभागीय भंडार का उद्देश्य लाभ कमाना होता है। अंतर का तीसरा आधार है मूल्य। इसमें मूल्य बाजार मूल्य से कम होता है सुपर बाजार में और विभागीय भंडार में मूल्य बाजार मूल्य से अधिक होता है। अंतर का चौथा आधार व्यवस्था लें तो सुपर बाजार की व्यवस्था सहकारी आधार पर होती है और विभागीय भंडार लें तो इसकी व्यवस्था पूंजीवादी होती है। अंतर का पांचवा आधार साख सुविधाएँ लें तो इसमें साख सुविधाओं का अभाव होता है। विभागीय भंडार से समिति द्वारा साख सुविधाएँ प्रदान की जाती हैं। अंतर का छठवां आधार ग्राहक लें तो सुपर बाजार में ग्राहक गरीब एवं सामान्य वर्ग के होते हैं और विभागीय भंडार के ग्राहक धनी वर्ग के होते हैं। अंतर का आधार सातवां चयन लें तो सुपर बाजार में अगर हम देखें इसमें ग्राहक स्वयं वस्तु चयन करके उसे बाहर तक ट्रॉली में रखकर लाते हैं और विभागीय भंडार में अगर हम देखें तो इसमें विक्रेता वस्तु के चयन में महत्वपूर्ण सहयोग देता था तथा वस्तु पसंद आने पर ग्राहक की गाड़ी तक पहुँचाने की व्यवस्था भी विक्रेता ही करता है। अंतर का आठवां आधार हम क्रय लाभांश लें। सुपर बाजार में ग्राहक को उनके द्वारा क्रय किए गए माल पर लाभांश या बोनस भी दिया जाता है और विभागीय भंडार में ग्राहक को क्रय पर लाभांश या बोनस दिए जाने की व्यवस्था नहीं होती। अंतर का नौवां आधार राजकीय मदद लें तो सुपर बाजार को अगर हम देखें तो इसमें प्रारंभिक व्ययों का भार उठाने के लिए राजकीय सहायता दी जाती है। विभागीय भंडार को अगर हम देखें इसमें राजकीय सहायता दिए जाने की कोई व्यवस्था नहीं होती।
दसवां अंतर का आधार हम वस्तु की किस्म लें तो सुपर बाजार में अगर हम देखें, इसमें जन साधारण के उपयोग में आने वाली एवं नियंत्रित वस्तुओं के विक्रय को प्राथमिकता दी जाती है। और विभागीय भंडार की बात करें तो इसमें सभी प्रकार की वस्तुओं का उपलब्ध कराने पर जोर दिया जाता है। तो बच्चों, इस प्रकार से आपने सुपर बाजार और डिपार्टमेंटल भंडार या डिपार्टमेंटल स्टोर या विभागीय भंडार के बारे में जाना और उनके अंतर को समझा।